तो ये देखिए सीधा Bihar Board से हमारे पास क्वेश्चन आ चुका है और इस क्वेश्चन को हम वायरल कर देंगे। बिल्कुल अब यही क्वेश्चन सीधा आपके एग्जाम में आने वाला है। क्या मजाक चल रहा है आप लोग के साथ, इतना मजाक चल रहा है, इतना मजाक, अब क्या ही बताए इसके बारे में। देखो हमारे पास भी बहुत सारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि हमारे पास Bihar Board से वायरल हो चुका है, हमारे पास आ चुका है, ऐसा कुछ नहीं है। और किसी टीचर के पास ऐसा होता नहीं है, ये मैं कंफर्म कह सकता हूं। किसी के पास Bihar Board से viral question किसी के पास आता नहीं है। बहुत सारे आप लोग टीचर को देख रहे होंगे कि सीधा वायरल कर रहे हैं कि हमारे पास Bihar Board से डायरेक्ट आ गया क्वेश्चन। अब कमेंट में दो चार गाली देकर क्या कर पाओगे, लेकिन आपका टाइम बर्बाद होगा। तो हम भी यदि चाहते तो डेली मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो ला ला करके आप लोग को हम भी बटोर लेते, ठीक है, लेकिन उससे फायदा नहीं होगा मेरे को। हमको, हम वैसा इंसान नहीं है, हम मतलब आप लोग को समझते हैं यार, क्योंकि हम भी कभी एग्जाम दिए हैं, उस फीलिंग को हम समझते हैं कि आप लोग के साथ अभी क्या चल रहा होगा हमें पता है अच्छे से। आप लोग सोचते होंगे कैसे भी हमारा अच्छे से एग्जाम चल जाए, कोई मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दे, कोई मतलब कोई पॉजिटिव ही बात आप लोग को समझाएगा ना, आप लोग को भी खराब बुरा लगेगा, बहुत खराब लगेगा, बहुत खराब। क्यों लगेगा? क्योंकि आप लोग भी सोचते हो कैसे भी हमारा एग्जाम 100 में 80, 85, 90 आ जाए, पढ़े तो नहीं है लेकिन फिर भी चाह रहे हैं कि आ जाए। जो नहीं पढ़े वो लोग सोच रहे हैं कैसे, कैसे भी हम पास हो जाए। तो ये सब बातें होती है, डर लगते रहता है, उससे कुछ फायदा है नहीं। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही आपको कोई टीचर 100 दे रहा है और उसमें से बोले कि 5 आएगा, तो पढ़ने से क्या फायदा? कुछ नहीं फायदा होगा। तो करना क्या होगा? अब आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको बहुत ही अच्छा समझाने वाले हैं। कल आप लोगों का 9 बजे एंट्री है और उससे पहले आपको क्या करना है, ध्यान देना है। ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के चक्करों में नहीं पड़ना है, ये बहुत ही आप लोगों को बर्बाद करेगा, आपके साथ एक खिलवाड़ किया जा रहा है। इंपॉर्टेंट कुछ नहीं होता है, पहले पढ़े हो वो सही बात है। अब ना मान लो कि कोई सही क्वेश्चन दे रहा है, उसमें से आप सही क्या कंप्लीट कर लोगे? नहीं हो पाएगा। जो नहीं पढ़े हैं, जो पढ़े उसी के लिए वो भी इंपॉर्टेंट है। तो किसी ऐसे ऐसे टीचर के पास आप लोग को जो गुमराह कर रहे हैं उनको वीडियो देखना बंद करो। क्यों? क्योंकि आपके पास टाइम नहीं है। यदि चाहते तो हम भी देखो इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रख, लेकिन हमने भी कभी कोशिश नहीं किया कि मतलब ये सब क्वेश्चन करा दें आप लोगों को। पहले हम मेहनत करके पढ़ाए हैं, पूरा सिलेबस कंप्लीट करवाए हैं, तो अब इसके लिए क्या ही जरूरत है। कुछ हम वीडियो लाए थे 10 दिन पहले, हमारा भी Bihar Board के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज चल रहा था, उसमें हम जो जो कहे तो पढ़ा दिए थे। लेकिन अब क्या, आजकल से वीडियो नहीं आ रहा था। इसका रीजन यही था कि आप लोग सब एक वीडियो में बोले थे कि आप लोग पीछे का रिवीजन करो, वही आपके लिए बेहतर होगा। ये नहीं कि 10 क्वेश्चन पढ़ लो उसी में से आएगा। ऐसा करना होता तो हम लोग इतना दिन से वही काम कर लेते, एकदम 100% सब पढ़ कर जाते, 100 में 100 आ जाता।
ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है ना। तो आप लोग ऐसा करो, ठीक है ना, आप लोग ऐसा करो कि चुपचाप जो पढ़े हो फार्मूला, देखो Bihar Board है, इसमें पाँच, ए, पचास ऑब्जेक्टिव आने वाला है फिफ्टी परसेंट, तो फार्मूला को रट जाओ, पीछे जो पढ़े हो सारे फार्मूला का आप लोग पढ़ लो। मैं गारंटी दे रहा हूं कि आप सभी फार्मूला यदि पढ़ कर जाते हो और जो हम थ्योरी पढ़ाए तो उसको थोड़ा सा भी रिवीजन कर लेते हो, पाना पलट लेते हो, तो मैं पचास से पचास बोलता हूं कि आप लोग को आएगा ही आएगा, इसमें कुछ एक भी नंबर कट नहीं सकता, ठीक है। रही बात सब्जेक्टिव की, तो सब्जेक्टिव में क्या है, ये viral question कराने से थोड़ी होगा। आप लोग जो पढ़े हो ना उसको पढ़ लो, जितना हो सके आज पढ़ लो, रिवीजन कर लो। नए नए क्वेश्चन के चक्कर में बिल्कुल नहीं पढ़ना है। आपके पास क्वेश्चन बैंक नहीं है, ये सब viral question हो कहां से रहा है जानते हो कहां से? Bihar Board से नहीं हो रहा है, ये सब क्वेश्चन बैंक का ही क्वेश्चन है, कोई कहीं से नहीं लाता है। और आपका Bihar Board भी जहां से क्वेश्चन सेट करता है सबसे ज्यादा सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन बैंक से ही सेट करता है। तो क्वेश्चन बैंक में जाओ, देखो कौन कौन दो बार तीन बार क्वेश्चन पूछा गया, उस क्वेश्चन को एकदम अच्छे से रिवीजन कर लो, हो जाएगा। इसमें कोई बड़ी बात थोड़ी है। तो इन सब चीजों के चक्करों में नहीं पड़ना है मेरे भाई। आप चुपचाप अपना पढ़ाई पर फोकस करो, रिवीजन करो, फार्मूला का याद कर लो। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट viral question ये सब बिल्कुल बेकार है, आप लोग का मतलब टाइम बर्बाद हो रहा है, आप लोग को गुमराह किया जा रहा है, ठीक है। अपने जो पढ़े उस पर फोकस किया करो, जो बिल्कुल नहीं पढ़े हैं वो तो समझ रहे हो क्या होंगे, वो इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया भी जा रहा होगा तो क्या वो कंप्लीट कर पाएंगे? वो तो चीटिंग के भरोसे बैठे हैं, ठीक है, अपना कर लेना, कोई बात नहीं, आपका मन, ठीक है। लेकिन जो लोग पढ़े हैं उनके लिए बात ये हो रही है कि आप लोग इन सब चीजों के चक्करों में नहीं पड़िए। आप चुपचाप क्वेश्चन बैंक है आपके पास, देखो उस क्वेश्चन को कितने बार कौन सा पूछा गया है, खुद से अपने मालिक बनो यार, खुद से अपने आप को संभालो, ठीक है। या दूसरे लोग के हाथ में चले जाओगे ना तो इधर से उधर लोग कर देंगे। कितना इंपॉर्टेंट पढ़ोगे यार आप लोग, रॉबर्ट तो नहीं हो ना कि कंप्यूटर भी नहीं हो ना रॉबर्ट हो। ऐसा तो नहीं है कि सौ क्वेश्चन आप में डाल दिया गया, आप लोड हो गए, अब कहीं भी सर्च करो मिल जाएगा, ऐसा तो है नहीं। आप लोग एक इंसान हो तो उसके हिसाब से आप लोग को क्या करना है कि क्वेश्चन बैंक में जो दो बार तीन बार क्वेश्चन पूछा गया उसको रीड कर लो और फॉर्मूला सारे याद कर लो, हो जाएगा। ट्वेल्थ क्लास कोई बड़ी बात थोड़ी है। क्या टॉप कर जाओगे, अस्सी परसेंट पचासी परसेंट ला दोगे तो क्या आपका जॉब मिल जाएगा? नहीं, सिर्फ कॉन्फिडेंस ग्रोथ होता है, कॉन्फिडेंस में आपका ग्रोथ होता है और बाकी कुछ नहीं होने वाला। यदि आप साठ परसेंट भी लाओगे तो कोई दिक्कत है, खुद के दम पे साठ परसेंट लाओगे या चीटिंग करके अस्सी परसेंट लाओगे, बताओ दोनों में कौन सा कॉन्फिडेंस आपके लाइफ में देगा? ये देगा, ये नहीं दे सकता, ठीक है। तो खुद के दम पर कुछ भी करोगे तो अच्छा लगता है, चीटिंग करके ला ही दोगे तो क्या फायदा।
ठीक है ना। तो इस बात को समझो, चीटिंग के चक्कर में तो बिल्कुल नहीं पढ़ना है, जो पढ़े उसको रिवीजन करो, उसी को पढ़ते रहो। हम भी यदि डाल देते 20 क्वेश्चन ला करके और 35 से 36 40 मिनट का वीडियो बनाते, ये हो गया bihar board का viral question, ये धड़ाधड़ भी आता, लाइक आता, सब्सक्राइब भी लोग करते, हमारा भी फायदा होता, लेकिन आप लोग का उसमें कुछ फायदा नहीं होगा, ये मैं गारंटी कर रहा हूँ, फायदा नहीं होगा आप लोगों को। कुछ है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से हम लेकर के छाप देंगे तो हो जाएगा, कुछ है, कुछ नहीं होने वाला। तो हमारे साथ भी कभी ऐसा हुआ है, हम आपके फील को समझते हैं, ठीक है ना। तो घबराना नहीं है, आराम से जो पढ़े हो उसको पढ़ते रहो, आराम से कल एग्जाम दे देना है, ठीक है। तो हमें पता है कि एग्जाम हॉल में क्या होता है, हम लोग 100% में से 50% ऐसे ही हो जाते हैं डर से कि क्या होगा, डर लगा रहता है। तो डर से कुछ होने वाला तो है नहीं, इसलिए हम लोग डरेंगे ही नहीं। डर से हम लोग का घाटा ही है, लॉस ही है, तो डरेंगे क्यों हम लोग? डरना बिल्कुल नहीं है, आराम से रिलैक्स होकर के देना है यार, कोई कुछ नहीं कहेगा आपको। आपके मम्मी पापा कहेंगे कि ऐसा नहीं कि आप 80% ही लाओ, ऐसा कुछ नहीं है। खुद के दम पे 40% भी लाओगे ना, वो आपको बहुत ही खुशी देगा। चीटिंग के दम पर 80% भी लाओगे ना, 85% भी लाओगे, वो आपको मतलब, मतलब किसी के पास रहोगे, दोस्त दोस्त के साथ रहोगे तो खुश तो रहोगे, लेकिन अपने आप अंदर में कॉन्फिडेंस आपके साथ वैसा नहीं रहेगा, आप हमेशा उदास ही रहोगे। तो खुद के दम पे करना है, ठीक है। अभी जाओ चुपचाप, हम ज़्यादा लॉन्ग वीडियो नहीं बनाएंगे, अभी जाओ चुपचाप अपना रिवीजन पर फोकस करो। इधर उधर वीडियो देखोगे टाइम बर्बाद होते जाएगा, बहुत सारे लोग वीडियो डालते रहेंगे। हमारे बिहार में लाखों करोड़ टीचर हैं, तो सबका वीडियो देखने लग जाओगे तो इसी में वीडियो ही देखते रह जाओगे, कुछ सीखोगे भी नहीं, ठीक है। बस अपना हाथ पैर चलाते रहो और जो पढ़े उसको रिवीजन अभी तक हम बोल रहे हैं करते रहो, वही आपको लिए, आपके लिए लाभदायक होगा, वही आपके लिए कुछ भी हो सकता है, अच्छा साबित वही होगा, ठीक है ना। फार्मूला को याद कर लो, जाओ अभी फार्मूला जल्दी जल्द याद करना, जितना फार्मूला पढ़े हो। नई चीज सीखने में टाइम बर्बाद होता है ना, सीख भी नहीं पाओगे ना इधर का ना उधर का, इसीलिए हम हमेशा वीडियो बनाते रहे 2-3 दिन से कि रिवीजन रिवीजन रिवीजन। हमको भी मन था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आज लाए, देखो लिख करके लाए हुए थे 20 क्वेश्चन, लेकिन हम नहीं कर पाएंगे भाई, क्योंकि हम पहले पढ़ा चुके हैं। वो सब चीज़ें आप लेके इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन बैंक का सारे जो 2-3 बार पूछा गया सबको रीड कर जाओ, देख लो, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।